रादे रादे दोस्तों, पितर पक्ष में शुराद की सभीत सोला तितियां होती हैं बेहत खास, जाने कब करें किसका शुराद। किसी व्यक्ति की मृत्यू के बाद वे पितर कहलाते हैं और परिवार के लोग पितर पक्ष में उनका विदी विधान से श्राद करते हैं। हिंदू धब में श्राद का खास महत माना गया है। हर साल भादरपद माह की पूर्णिमा तिथी से लेकर आश्विन माह की अमवस से तिथी तक पितर पक्ष होता है। पितर पक्ष की सबी सोला तिथियां बहुत ही खास होती हैं और तिथी के अनुसार ही उनका श्राद कर्म किया जाता है। पंचांग के अनुसार इस साल पित्रपाक्ष 29 सितंबर 2023 से शुरू हो चुका है जो कि 14 अक्टूबर 2023 को इसका समापन होने वाला है। हिंदू धव में पित्रपाक्ष को बहुत ही महत्पूर माना गया है और कहते हैं कि इस दोरान पित्रों का शुरात करने से उनकी आत्मा को शांती मिलती है। पित्र का शुरात किया जाता है। सबसे पहले हम जान लेते हैं पित्रपाक्ष की तिथिया। पूर्णिमा और पहला शुरात 29 सितंबर शुक्रवार को है। दुतिय तिथी का शुरात 30 सितंबर शनिवार को। तृतिया तिथी श्राद एक अक्टूबर रविवार को है, चतुरती तिथी श्राद दो अक्टूबर सोहवार को है, पंचमी तिथी श्राद तीन अक्टूबर यानि मंगलवार को है, पश्टी तिथी यानि की चार अक्टूबर वदवार, सब्तमी तिथी श्राद पांच अ एक तोबन स्वतार दर्शमीद से तुन्हेतार न जतने लगाद आरे इद्व Marion 05 k Sub precisamente चृट कि एक्टूबन से जोड़ा chỉनेक नहीं सुट्फी इतने 10 नहीं श्यक्तार देन 10 अक्टूबर शुकवार सर्प प्रित्र अमावर्स श्राद 14 अक्टूबर शनिवार को है अच्छा बात करते हैं पित्रपक्ष में किस तिथी पर होता है किस का श्राद पहली पूर्णिमा तिथी जिहां दोस्तों जिन लोगों की मृत्यू पूर्णिमा तिथी के दिन होती है उनका पित्रपक्ष की पूर्णिमा यानि की पहली तिथी का किया जाता है दोत्य श्राद जिन लोगों के पित्रों का निधन किसी भी महा की दोत्या तिथी को होता है उनका श्राद पित्रपक्ष की दोत्या तिथी के दिन किया जाता है तित्र श्राद किसी भी महा की तित्या त तिति के दिन मृत्यू होने पर उस व्यक्ति का श्राद कर्म पित्रपक्ष की तितिया तिति के दिन होता है। चतुर्थी श्राद यदि किसी पितर की मृत्यों के दिन चतुर्थी तिति होती है तो उसका श्राद पितर पक्षमी चतुर्थी तिति के दिन किया जाता है पाँच्वा श्राद जी हां किसी अविवाहित यानि की कुमारे पित्रों का श्राथ पंचमी तिति के दिन किया जाता है दोस्तों ये थी जानकारी पित्र पक्षमी श्राथ के सभी सूला तितियों के बारे में और किस दिन किसका शराद करना चाहिए ये मैंने आपको जानकारी अपने वीडियो द्वारा आप तक पहुंचा दी है उमीद कर दी हूँ ये वीडियो आपको काफी काम आएगा आपकी जानकारी में वृति लाएगा अगर आप ऐसे ही धार्मी पुराणी कहानी कताएं सुनना पसंद करते हैं तो आप मेरे चैनल अध्यात्मी कहानियों को तुरण से लाइक कीजिए शेर कीजिए और सुस्क्राइब कीजिए मैं आपको मिलती हूँ जल्दी ही इसी चैनल पर नई रोचल जानकारी और कहानी के साथ आप देख रहे थे आपका अपना पसंदिता यूट्यूब चैनल अध्यात्मी कहानिया